दोस्तों कैसे हैं आप सब अमीद है अच्छे ही होंगे आज मैं आपको अपने चैनल में कुछ नया कुछ डिफरेंट यूनिक चीज बनाना सिखाऊंगी डियाइवाय बनाना सिखाऊंगी जो बहुती कम समय में बहुती कम बजट में आप अपने घर के समान को लेकर अपनी सुन्दर दिखेंगे वह कि सब उसकी तारीफ करे बगार नहीं रहेंगे तो प्लीज अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हाँ अगर उसमें कोई भी कोई भी आपको कमी नजर आई या कुछ उसके बारे में सजिशन द अपना डियाइवे आपको बनाना सिखाती है चीक है तो लेट्स गो स्टार्ट तो यह मेरे पास एक गिटार है जो कि खराब हो चुका है यह ठीक नहीं हो सकता तो मैं इसको री यूस करूंगी कुछ इनोवेटिव बनाने की कोशिश करूंगी तो मैं इसके सारे वायर निकाल रही हूं आप अपने घर का कोई भी समान जो अब यूस नहीं करते तूट गया हो उसको फेक ना हो कबाड़ी को देना हो तो आप उसको कुछ इनोवेटिव बना सकते है एक नया अपना इनोवेशन क्रियेट कर सकते हैं इसको मैं यहां से थोड़ा सा रफ हो गया है तो मैं रेक माल से इसको क्लीन करूंगी स्मूध बनाऊंगी देखिए यहां से अब स्मूध हो गया है अब सिंटर में मुझे एक होल करना है तो इसके लिए मैंने पेचकस लिया है स्कूर डाइवर जिसे मैं इसको होल करूंगी यह आपके एक ब्रेश से भी हो जाएगा क्योंकि इसकी वह इतनी स्ट्रॉंग नहीं होती है अब मैं एक स्टेंसिल यूज करूंगी उसके लिए मैंने फैब्रिक कलर लिया है फैब्रिक में वाइट एंड ब्लू कलर लिया है आप कोई भी कलर यूज कर सकती है बस वाटर कलर नहीं होना चाहिए यह देखिए मैं स्टैंप की हेल्प से स्टेंसिल यूज कर रही हूं यह ब्रिक का लुक आएगा आप खुआए अब कोई और भी स्टैंसिल यूज करते हैं फ्लॉवर का भी यूज कर सकते हैं कोई डिजाइनर भी कर सकते हैं बॉर्डर पर बनाने वाले डिजाइनस का भी यूज कर सकते हैं झाल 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 तो यह देखिए कितना अच्छा टेक्सचर लुक आया है मैंने ब्लू एंड वाइट की शेडिंग दी है एब मैं इस पर प्लॉवर बनाओंगी और इसके लिए मैंने मुल यूस किया है रण प्रेक्रिल का शिल्प कार व फब्रिक कलर अब भी अच्छे मिक्स हो गया अब हम इसके फ्लावर बनाएंगे लावर बनाने के लिए कोई भी तेलकम पाउडर ले लीजए उसको स्प्रेट करिए बनाते हैं उसी तरह इसे गोल गोल बनाकर बेल लीजए पाउडर हम लोग इसले डालते हैं ताकि वह चिपके नहीं स्टिक ना करें आपके सर्फिस पर तो देखें मैंने यह चोटा सा बेला है और अब मैं इस में यह फ्लावर का मिल पास मुआए इससे मैं कट करोंगी तो यह देखें बहुत ही सुन्दर शेफ निकल कर आया है और इसी तरीके से मैं सारे शेफ निकाल लोगी फ्लावर का लीव का यह देखें मैंने कितने सारे चोटे बड़े हर साइस के फ्लावर निकाल लीए अब मैं लीव का कटिंग किये मैंने कितना सुन्दर लीव निकल के आया है और इसी की हल्प से मैं बहुत सारे लीव पी कट करके बना लूँगी यह एर ड्राई होता है तो इसको अगर हाफ एन आवर रख दे तो यह सूप जाएगा और हार्ड हो जाएगा अगा अगा अग आपको कोई भी डिजाइन बनाने के लिए शिल्पकार बहुत ही अच्छा कले है जो बहुत इसली आपके डिजाइन को जो भी शेप देना हो आप उसको वह शेप दे सकते हैं अब मैं इस पर इसको स्टिक करूंगी मैं परले लगा के दिखा रही हूँ फिर मैं फ्याविक इसको स्टिक कर दूंगे रही हूँ आप झाल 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 यह देखिए मैंने एक थ्रेट लिया हुआ है आप सुतली में ले सकते हो मोटा थ्रेट भी ले सकते हो इसको मैं राविगलू की हेल्प से इस्टेम बनाने के लिए चिक हो आप इसको उपर तक स्टिक कर दीजे झाल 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 सकते हैं साइज अपने कोर्डिंग करिए जितना बड़ा भी आपको रखें इदे के होल किया हुआ यहीं पर सिंटर रखके मैं इसको स्टिक करूंगी फैबिक होल की हेल्प से और स्टिक करते समय यह ध्यान रखिएगा कि एकदम फिनिशिंग बहुत अच्छी आनी चाहिए हाथ से उसको फिला दीजे कि कहीं भी एर बबल ना रह जाए हुआ है अब मैं इसमें पैविक रिल का मॉच पॉच लगाऊंगी इस पेपर की लाइफ पढ़ जाएगी इसमें शाइनिंग आ जाएगी तो मॉच पॉच बहुत ही इंपॉटन्ट होता है किसी चीज को किसी भी चीज की स्टेबिल्टी उसकी लाइफ पढ़ाने के लिए और इसमे इसमें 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 अच्छा दिखता है यह मैंने घड़ी की मशीन ली हुए है यह बहुत ही कम रेट में मिल जाती सौ देर सो में आपको मिल जाएगी तो इसको हम पीछे से लगाएंगे मैं पीछे होल कर रही हूँ इसको हैंग करने के लिए मैंने पहले नहीं किया इसलिए मुझे ड्रिल मशीन का यूज़ करना पड़ा है नहीं तो यह आप नॉर्मल पेटकस से भी कर सकते हैं कितनी सुन्दर वाल क्लोग बनी है तो अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करेगा और हाँ अगर कोई भी कमी लगी हो कोई भी चीज़ आपको क्लियर ना हो तो प्लीज कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स ज़रूर कीजेगा जो जो लां भाई लांसे अगर में आकाई का नहीं होता है